ओम स्री गनेशा है नमा दोस्तों आपका हर्दिक स्वागता है इस योट्यूब चैनल में दोस्तों हो जाओ तैयार पांच, छे, साथ और आठ मार्च के इन दिनों में मालक्षमी के असरवास से आपको अनेको प्रिकार की बड़ी-बड़ी खुशकबरियों की प्राप्ति होने वाली है जे हां दोस्तों, दोस्तों मालक्षमी के असरवास से आपके लिए मार्च के चार दिन अत्यन्ठी महत्पून होने वाली है जिससे आपका जीवन पूरी तरह पदले वाला है इन दिनों में आपके गिरहों में कुछ ऐसे बड़े-बड़े परिवर्तन हो रहे हैं जो आपके लिए सुब सईयों को का निर्मान कर रहे हैं दोस्तों माल लक्ष्मी के असरवास से आपके ये चार दिन बहुत ही खुशियों भरे रहने वाले हैं साथ ही इस महीने आपको अनेको प्रिकार की बड़ी-बड़ी सफलताएं और बड़ी-बड़ी खुशकबरियां अवसे ही प्राप्द होंगी दोस्तों वो सफलताएं और खुशकबरियां कौन-कौन सी हैं इसलिए आप हमारे साथ इस वीडियो में अंतर तक वस्य बने रहें और अंतर तक आप इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल भी मिस ना करें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महित्पून होने वाली है दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मेरी आप से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्क्राब करें और साथ में नोटफीसिन की भेल को तपाएं जिस से आप तक नेनी वीडियो पहुँच सके चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कैसा रहेगा पाँच मार्च से आठ मार्च के बीच का ये महित्पून समय दोस्तों व्यक्ति का जीवन ग्रहों से नियंत्रित होता है और जीवन में सुक और दुख सफलता और एसफलता भी ग्रहों की चाल से ही तेह होते हैं जन्म कुंडली में पड़े ग्रहे व्यक्ति के जीवन की विकास की दिशा तेह करते हैं दोस्तो गिरहों में हो रहे परिवर्तन और आपकी रासी में बन रहे सुभ योगों से अब आपकी रासी वालों के जीवन में अब होने वाले हैं बड़े बड़े परिवर्तन इन दिनों में आपके जीवन में अने को बड़े बड़े चमतकार होंगे और बहुत बड़े बद अब इन दिनों में आपको मिलने वाला है दोस्तों अब आपकी रासी वालों के उपर सुब ग्रहों की असीम किरपा होने वाली है इससे आपकी भाग्यरेखा बदल जाएगी अब इन दिनों में आपकी सारी तकलीफें, परेसानियां और आर्तिक तंगी से आपको छुटकारा मिलने वाला है और अब इन दिनों में आपको बहुत-बहुत बड़ी-बड़ी खुशकबरियां मिलने वाली हैं कई छेत्रों से आपको इन दिनों में बड़े बड़े सुब समाचार प्राप्थ होंगे, आपके सभी रुके व्यकारिये पूरे होंगे, अब आपकी धनकी समझताएं इन दिनों में दूर हो जाएंगी, जियां दोस्तों, इन दिनों में आपको अपने जीवन में अन्यको सुख सुविदाएं प्राप्त होंगी जिनकी आपने अपने सपने में और जीवन में कभी कलपना भी नहीं की ती दोस्तों आप जो पिछले समय से लगातार मेहनत किये जा रहे थे परिश्रम किये जा रहे थे और आपको सफलता अभी तक प्राप्त नहीं हुई थी तो अब इन दिनों में आपको सफलता अवस्य प्राप्त होगी और आपको अपने जीवन में बहुत सारी सुख सुविदाएं प्राप्त होंगी और बहुत सारे बड़े बदला होंगे और बहुत सारी खुशकबरियां आपको इन दिनों में देखने को मिलेंगी दोस्तों निश्च मोक्य आपको मिलेंगे, साथ यसाथ आपको आρतिक तॉर पर भी अने को परकार के लाम मिलेंगे, इन दिनों में आप अपने बहुस्य से सम्मन्दित नए नए योजना उपर विचार विमर्स करेंगे और आगे की योजना तैयार करेंगे, जिक्छा दोस्तों, दोस्तों, आपको बता दें, इन दिनों में आपका मन विचलित हो सकता है, अपने विचारों को सकारात्मक रखें, विचारों में सकारात्मक परिवर्तन लाएं, आपको अपनी सेहत को लेकर सावधान रहनी की जरूरत होगी और अपने खानपान और दिंचरिया को संतुलित और नियमित रखने की जरूरत होगी दोस्तो इन दिनों में आपका मन बहुती हलका रहेगा दोस्तो आपको बता दें इन दिनों में आप विवादित मामलो और गलत संगती से जितना दूर रहेंगे उतनी ही आपको इन दिनों में सफलता प्राप्त होगी दोस्तो इन दिनों में जितना हो confidence बहुत बढ़ जाएगा साथी साथ आपकी mentality बहुत अच्छी हो जाएगी और बदल जाएगी और आपकी वानी में एक मिठास आएगी मधूरता आएगी इससे सभी का मन आप मोह लेंगे दोस्तों इन दिनों में आपके कारियों में मजबूती आएगी और आपके सुखों में व्रद्धी होगी और अचानक धनलाब का योग बनेगा साथी साथ इन दिनों में कारुबारियों को व्यापार बढ़ाने के नए नए रास्ते मिलेंगे नए दे अवसर मिलेंगे और दोस्तों महमारी को लेकर भी आपको सावधान रहना होगा दोस्तों इन दिनों में आप दोस्तो इन दिनों में आप अपने कारियों में कुछ नया एड करने की सोच सकते हैं या कोई नया विवसाय सुरू करने से लाप राप होगा जिया दोस्तो यह दिन आपके सुख समरिद्धी के लिए बहुत अच्छे दिन रहने वाले हैं इन दिनों में आपके कारिये छेत्र और व्यापार और बिजिनेस में नए-ने सुधार होंगे और नए-ने अवसर आपको मिलेंगे जियां दोस्तो भग्य की दरश्टी से यह दिन आपके लिए उत्तम रहेंगे साथी साथ यह दिन निवेश के लिए भी लाप्रद होने वाले हैं जियां दोस्तो इन दिनों में आप इस बात का दिहन रखें कि आपकी बात सामने वाले को बुरी ना लग जाए अपनी वाणी और विवार में सौम्मेता बनाए रखें व्यापार में बुद्धी और विवेक से लिए गए निड़ों से आपको बड़ालाब होगा इन दिनों में आपके कारिय छेतर और अधिकार में व्रद्धी होगी ज्या दोस्तो, सबी सही होगयों का आपको समर्थन मिलेगा, इस समय में समर्थन आपको मिलता हुआ नजर भी आएगा इन दिनों में नोकरी में परिवर्तन के नए-नय उसर आपको प्राप्त होंगे और रोजगार के छेतर में आ रही रुकावटे दूर होंगी जिया दोस्तों और यात्राएं आपके लिए लाबकारी रहेंगी वियापारी वर्क के लिए ये समय नई-नय योजनाव की पूर्ती के लिए सुब रहने वाला है इन दिनों में आपको रुके हुए और अटके हुए कारिया पूर्य होंगे उनमें आपको सफलता भी मिलेगी दोस्तों इस समय में आपके विरोधी और सत्रू भी होंगे लेकिन वो आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे उनका सडेंत रुफल हो जाएगा दोस्तों इन दिनों में आप सट्टा आदी से दूर रहें दोस्तों इन दिनों में आप सुक समर्दी की चीज़े खरीदेंगे इन दिनों में चला चल संपत्ति प्राप्ति के योग बनेंगे जमीन जदात से लाप्राप्त होगा यदि आपका घर बनाने का सपना है तो वह भी इस समय में पूरा होगा और सिक्षा के छेत्र में इन दिनों में आपको बड़ी-बड़ी काम्याभी मिलेंगी यह दिन उच्षा के लिए बहुत उत्तम रहने वाले हैं विबिन परिक्षाओं और प्रतियों की ताओं में सत प्रतितत आपको सफलता प्राप्त होगी जो जातक संतान की इस चुक्ते उन्हें संतान प्राप्ति का उनका सपना पूरा होगा एव ववाये जातकों के विवा के लिए सुब रिस्तों के योग बनेंगे और जो जातक सिंगल ले उनका जीवन साती उनको इस समय मिल सकता है इन दिनों में आपके अपने जीवन साती से संबंद मजबूत हो जाएंगे दामपते जी उनमें खुशिया परकरार रहींगी